नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ news और मैं आपके साथ सिमिदानी। गरबा और सुआ नृत्य को राजनीति ने हाईजैक कर लिया है। आइए आपको बताते हैं कैसे। दुर्गा पूजा में महिषासुर की जगह महात्मा गांधी की तरह दिखने वाली एक प्रतिमा ने रविवार को राष्ट्रपिता की जयंती पर विवाद खड़ा कर दिया। दरअसल यह मामला दक्षिण पश्चिम कोलकाता का है, जहां अखिल भारतीय हिंदू महासभा पूजा के आयोजकों के विरुद्ध शिकायत दर्ज हुई। शिकायत दर्ज होने के बाद पुलिस के निर्देशानुसार गांधी की तरह दिखने वाली मूर्ति के रूप में बदलाव किया गया। आयोजकों ने कहा कि समानताएं होना केवल एक संयोग था। आइए अब बात करते हैं गरबा के राजनीतिकरण की, इस दौरान जारी किए जाने वाले गरबा गीतों की। फाल्गुनी पाठक और नेहा कक्कड़ अकेले ऐसे सितारे नहीं जो नवरात्रि के अवसर पर नए गाने जारी करते हैं। राज्य की सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी ने भी गुजरात के आगामी विधानसभा चुनाव से पहले लोगों के दिल, दिमाग और वोट जीतने की कोशिश के तहत गरबा सीजन के लिए प्रधानमंत्री मोदी पर आधारित 10 नए गाने लॉन्च किए हैं। इन गीतों में मुफ्त टीकाकरण और अनुच्छेद 370 हटाए जाने से लेकर राज्य में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस को निशाना बनाने तक के गीत शामिल हैं, यानी पूरी तरह से गरबा का राजनीतिकरण। फिर भला छत्तीसगढ़ इससे अछूता कैसे रह जाता। रायपुर शहर के बीटीआई ग्राउंड में गरबा और दशहरा के कार्यक्रम को लेकर विवाद इसका उदाहरण है। कांग्रेस और bjp दोनों ही दल बीटीआई ग्राउंड में गरबा करने की अनुमति मांग रहे थे, यानी कांग्रेस और bjp आमने सामने। दोनों ही पार्टियां बीटीआई ग्राउंड में अपना अधिकार जता रही थीं। जिला प्रशासन के लिए भी यह आयोजन शांतिपूर्ण तरीके से कराना सिरदर्द बन चुका था। आखिरकार प्रशासन ने दोनों राजनीतिक दलों को आधे-आधे ग्राउंड में गरबा करने की अनुमति दी। आइए अब बात करते हैं विधानसभा चुनाव की। गुजरात में भी साल के अंत तक विधानसभा के चुनाव होने हैं और एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार पीएम नरेंद्र मोदी और कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी अपने अपने राजनीतिक उद्देश्य साधने गरबा उत्सव में शामिल हो सकते हैं। वहीं छत्तीसगढ़ में भी गरबा के द्वारा मिशन 2023 को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री निवास स्थित जनदर्शन हॉल में समग्र गुजराती समाज की ओर से गरबा रास का आयोजन किया गया। मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने माता रानी के समक्ष गरबा कलश प्रज्वलित कर और मां दुर्गा की पूजा अर्चना कर गरबा रास का शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री बघेल सपरिवार गरबा रास कार्यक्रम में मौजूद रहे और मुख्यमंत्री ने संगीत की धुन पर रिद्म के साथ डांडिया रास भी किया। कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ गृह निर्माण मंडल के अध्यक्ष कुलदीप जुनेजा, संसदीय सचिव विकास उपाध्याय, रायपुर नगर निगम के महापौर एजाज ढेबर भी मौजूद थे। यह तो रही गरबा की बात। अब अगर हम छत्तीसगढ़ के पारंपरिक लोक नृत्य सुआ की बात करें तो वह भी एक बार राजनीति की भेंट चढ़ चुका है।
दरअसल विश्व कीर्तिमान बनाने के मकसद से chhattisgarh में 2017 में सुआ नृत्य का आयोजन किया गया था। जिले के प्रभारी होने के नाते महोत्सव में बतौर अतिथि सीडी कांड में घिरे मंत्री राजेश मूणत के भी मौजूद रहने की घोषणा की गई थी और दूसरी ओर सीडी कांड का खुलासा करने वाले पीसीसी अध्यक्ष bhupesh baghel का यह गृह जिला भी था। ऐसे में बघेल समर्थकों का गुस्सा विरोध के रूप में मूणत पर फूट सकता था। विरोध और हंगामे की आशंका को देखते हुए पुलिस ने सुरक्षा के जबरदस्त इंतजाम किए थे। इधर कांग्रेस ने महोत्सव के दौरान मूणत के सीधे विरोध से तो इनकार किया था, लेकिन उनके आने पर कार्यक्रम के बाद विरोधास्वरूप स्टेडियम व सड़कों पर गंगा जल छिड़कने की तैयारी की थी। तो यह कहा जा सकता है कि देश में ऐसा माहौल बन रहा है कि हर चीज का राजनीतिकरण हो रहा है, तो धर्म और संस्कृति इससे अछूते कैसे रह सकते हैं। अभी तक के लिए बस इतना ही। आगे की और खबरों के लिए आप जुड़े रहिए RJ news के साथ। नमस्कार।